Hello everyone, welcome back to pretty corner. और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि संक्रांत से हम धरती माता की कथा का किस प्रकार से नियम ले सकते हैं, किस तरह से उसका उद्यापन होता है और इसका नियम लेने से क्या फ़ायदा होता है और हमें ये नियम क्यों लेना चाहिए। तो इसी विषय में आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, ये जो धरती माता की कथा का नियम होता है, ये दो तरीके से लिया जाता है। एक तरीका तो ये होता है जिसमें आप सात दिन तक संक्रांत से लेके अगले सात दिन तक कथा करते हैं, व्रत करते हैं और उसके बाद सातवें दिन इसका उद्यापन कर देते हैं। या फिर दूसरा तरीका होता है जिसमें आप संक्रांत वाले दिन शुरू करते हैं इस कथा को सुनना या पढ़ना और उसके बाद पूरे एक साल तक पढ़ते हैं और उसके बाद इसका उद्यापन करते हैं। तो देखिए, दोनों ही तरीके बिल्कुल सही हैं। आप चाहें दोनों में से कोई सा भी एक तरीका अपना सकते हैं, चाहे तो पूरे सात दिन का या फिर पूरे साल भर का। पर आप याद रखिएगा, अगर आप सात दिन का तरीका अपनाते हैं तो उसमें आपको सात दिन तक व्रत रखना होता है और नॉर्मल जैसे एक टाइम खाना खाते हैं वो आपको खाना है और सातवें दिन आपको इसका उद्यापन करना है। लेकिन जो आप पूरे साल इसकी कथा सुनेंगे उसमें व्रत नहीं किया जाता, सिर्फ सुबह आप नहा धो के पहले कथा सुन लेंगे और उसके बाद आप इसका जो है ना अगले साल यानी कि इस साल संक्रांत से शुरू करा और पूरे साल सिर्फ कथा सुननी है नहा धो के और उसके बाद अगले साल इसका उद्यापन करना है। तो मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं, जो उनसे आपको ठीक लगे आप वो ले सकते हैं। देखिए, ऐसा कहा जाता है कि आपने बेशक कितने ही दान पुण्य किए हों, कितने ही भंडारे किए हों, सोना चांदी दान कर दिया हो, लेकिन मरने के बाद अगर आप ऊपर जाते हैं और आपने धरती माता का कुछ नहीं किया है तो ऐसा कहते हैं वहां पे किवाड़ होते हैं ना, वो जो दरवाजे वो खुलते ही नहीं है। और जब आप अंदर जाएंगे नहीं तो आप फिर उन चीज़ों का जो आपने दान करके पुण्य कमाया है या भोगा है स्वर्ग में, उन वो आपका सब बेकार, आपको मिलेगा ही नहीं, क्योंकि वो दरवाजे के उस पार है। और दरवाजा खुलेगा कैसे? धरती माता की कथा कहानी करने से, वरना धरती माता आपको स्वर्ग में खड़े होने के लिए जगह ही नहीं देंगी, धरती ही नहीं देंगी, ऐसी मान्यता है। इसीलिए धरती माता का जो है ना कथा सुनी जाती है, उसका जो है उद्यापन किया जाता है, ताकि जो भी हमने और दान पुण्य किए हैं हम उसका जो है ना भोग भोग सके, या यूं कह लीजिए उसका जो है हमें फायदा हो सके। तो इसीलिए जो है धरती माता की ये कथा सुनी जाती है। हमारे यहाँ पे तो ये एक साल के लिए ही नियम लिया जाता है, लेकिन कई कई जगह पे ये नियम सिर्फ सात दिन के लिए भी होता है। तरीके मैंने आपको दोनों बता दिए हैं, किस तरीके से आप सात दिन का नियम लेंगे या फिर पूरे एक साल का लेंगे। तो देखिए, आप दोनों में से किसी भी तरह से ये नियम लें, लेकिन आपको जो इसकी कथा कहनी है वो आपको जो है ना धरती में बैठकर ही कहनी है। मान लीजिए कई लोगों से नीचे नहीं बैठा जाता तो वो मुड्ढी वगैरह ले सकते हैं, लेकिन हो सके तो आप मतलब जमीन में ही, धरती में कोई आसन बिछा लीजिए और उसके ऊपर बैठकर आप अपनी जो है ना कथा सुने या पढ़ें।
और ये देखिए, ये होती है ध्रुवा घास, ध्रुवा या दूरवा, इसे कई नामों से जाना जाता है। देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरीके की होती है। ये देखिए, पार्क वगैरह में इजीली मिल जाती है, ये आपको ज़रूर लेनी है। धरती माता की कथा सुनते समय हमें ध्रुवा घास की ज़रूर ज़रूरत पड़ती है तो आपको रोज ये लेके कथा सुननी है। तो आप अगर आपके आसपास इजीली नहीं मिल पाती है ये तो आप इकट्ठी ले लें किसी पार्क वगैरह से, अच्छे से इकट्ठे से तोड़ लें काफ़ी सारी, और फिर आप फ्रिज में रख सकते हैं काफ़ी सारी। ये खराब भी नहीं होती और इसे बासी भी नहीं माना जाता है। तो ये हमें ध्रुवा घास रोज चाहिए होगी इसकी कथा सुनने के लिए। और अब आप देखिए इसका आपको नियम कैसे लेना है। तो देखिए सबसे पहले सकरात वाले दिन नहा धो के आप बिना कुछ खाए पिए सबसे पहले संकल्प ले लेंगे। और देखिए इस तरीके से आपको ये जो हरी मूंग की दाल होती है वो ले लेनी है एक कटोरी, या फिर इसकी जगह चाहें तो आप साबुत मूंग भी ले सकते हैं। तो या तो आप साबुत मूंग ले लें या फिर ये वाली दाल ले लें, दोनों में से आप कोई भी एक चीज ले सकते हैं। तो हमें ये चाहिए कि एक कटोरी। उसके बाद हमें चाहिएंगे एक कटोरी चावल। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने चावल ले लिए हैं। और इसके साथ साथ हमें चाहिएगी ये एक कटोरी रेवड़ी, जो तिल वाली रेवड़ी होती है ना, वो ले लेंगे आप। अगर आप रेवड़ी नहीं लेना चाहते तो आप तिल के लड्डू या तिल की गज्जक भी ले सकते हैं। बेसिकली हमें तिल से बनी हुई कोई मिठाई लेनी होती है। तो यहाँ पे मैंने ये एक कटोरी रेवड़ी ली है। आप चाहें तो तिल को भून के उसमें बूरा मिला के वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये रेवड़ी ले ली है। साथ ही में हमें लगेगी एक कटोरी मूंगफली। तो हमने यहाँ पे ये जो है एक कटोरी मूंगफली भी ले ली है। तो देखिए जिस दिन आप इसका नियम उठाएंगे उस दिन हमें ये चार कटोरी में चार सामान चाहिएगा। आप चाहें तो नई कटोरी भी ले सकते हैं इस सामान को दान करने के लिए, या फिर आप चाहें तो मतलब कहानी सुन लें अपने घर की पुरानी कटोरियों में, उसके बाद आप किसी चीज में पॉलीथीन वगैरह में पैक करके भी इन्हें दे सकते हैं। उसके बाद हमें ये चाहिएगा एक लोटा जल। तो देखिए पहले दिन जिस दिन हम शुरुआत करेंगे उस दिन हम गणपति भगवान को जरूर बिठाएंगे अपनी कथा में। बाकी के दिन आप बेशक ना भी बिठाएं, लेकिन पहले दिन जिस दिन आप शुरू कर रहे हो, नियम ले रहे हो, उस दिन आप गणपति भगवान को जरूर बिठाएं। उसके बाद हम गणपति भगवान को तिलक करेंगे रोली से, चंदन से, और जिस लोटे से हम कथा सुनेंगे उसके ऊपर भी हम जो है टिक्की कर लेंगे, उनको भी तिलक कर लेंगे, भगवान को थोड़े से अक्षत चढ़ा देंगे, और ये जो हमने ध्रुवा घास ली है वो भी चढ़ा देंगे भगवान गणपति के आगे। थोड़ी सी अपने लोटे में डाल लीजिए, अपने आप को भी तिलक कर लीजिए, और जो आपको कहानी कथा सुना रहे हों वो भी अपने आप को तिलक कर लें। उसके बाद आप थोड़े से हाथ में चावल और ध्रुवा घास ले लें और इसकी कथा सुन लें। कथा का वीडियो ऑलरेडी चैनल पर है, आप उसे देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और इसकी दो कथाएं होती हैं, आप चाहें दोनों में से कोई भी एक का नियम ले सकते हैं। तो देखिए ये मैंने यहाँ पे कथा सुन ली है। इसके बाद आप ये जो हमने चावल और ध्रुवा घास ली है ये भगवान के आगे इस तरीके से छोड़ देंगे। तो इस तरीके से हम कथा सुन लेंगे और ये जो हमने लोटा जल का लिया है वो हम सूर्य भगवान को अर्पण कर देंगे। उसके बाद देखिए हमें ध्रुवा घास से तो रोज कथा सुननी है, और अब हमने ये जो चारों चीजें ली हैं इन चारों चीजों को हम मिनस लेंगे। तो हमने ये चारों चीजें ले लेनी है। और मैं आपको बता दूं ये चारों चीजें सिर्फ हम आज सकरात वाले दिन लेंगे, रोज हमें नहीं लेनी है।
और अब इनके ऊपर हमें थोड़ी सी दक्षिणा रख देनी है और इसे मिनस देना है इस तरीके से, पल्ले में थोड़ा सा पानी लेके। थोड़ा सा रोली का छींटा दे दें और अब ये सामान आप किसी भी बड़े रिश्ते को, अपनी सास को, नंद को या किसी पंतायनी को, जो जो आपको कथा सुना रहे हो उन्हें किसी को भी दान दे दें। और ये सिर्फ़ आपको संक्रांत वाले दिन करना है। बाकी के दिन सिर्फ़ आप थोड़ी सी हाथ में दुर्वा घास और साथ में थोड़े चावल लेके, एक लोटा जल लेके धरती में बैठ के कथा सुनेंगे। और जब आप पूरा एक साल इसकी कथा सुन लेंगे, उसके बाद हम इसका उद्यापन करेंगे। तो देखिए, उद्यापन के लिए आपको हरे रंग की साड़ी लेनी है या फिर आप हरे रंग का सूट भी ले सकते हैं। और अगर आप सात दिन तक कथा सुन रहे हैं व्रत करके तो फिर आप सातवें दिन उद्यापन करेंगे, तब भी आपको सेम प्रोसेस से ही उद्यापन करना है, सेम सामान आपको लगेगा। तो देखिए, यहाँ मैंने हरे रंग की साड़ी ले ली है। साथ में आपको कुछ सिंगार का सामान ले लेना है। आप चाहें तो खाली एक बिंदी का पत्ता और चूड़ी भी रख सकते हैं, या फिर आप पूरा सोलह सिंगार रख सकते हैं, या फिर आप पाँच छह चीज़ें रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मेहंदी और बिंदी, काजल, कंगा, चूड़ी, नेल पेंट पाँच सात चीज़ें रख दी हैं। आप अपने हिसाब से बढ़ा या घटा सकते हैं सामान को। तो देखिए, आप कुछ सुहाग का सामान रख लें। उसके बाद देखिए, मैंने ये गर्म स्वेटर लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ये ज़रूरी नहीं है। आप चाहें तो रखें, चाहें तो हटा सकते हैं। लेकिन देखिए, इस हरे रंग की साड़ी, सुहाग का सामान और चप्पल और लोटा, ये चीज़ें बिल्कुल ज़रूरी ज़रूरी आपको देनी है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने चप्पल भी ले ली है। तो ये आप चप्पल ले लीजिएगा, जो भी आप जिसको भी मिनस के देंगे आप उसके साइज़ की चप्पल ले लीजिएगा। और ये हमने चप्पल ले ली है। और इसके बाद यहाँ पे हमें लोटा चाहिएगा। लोटा आप चाहें तो स्टील का ले लें या फिर आप चाहें तो तांबे का भी लोटा ले सकते हैं, पीतल का लोटा ले सकते हैं। जैसा आपकी श्रद्धा हो, जैसी आपकी सहूलियत हो, उस हिसाब से आप लोटा ले लीजिए। देखिए, दान को आप कितना बढ़ा या घटा सकते हैं, लेकिन मैं ये कुछ आपको बेसिक बता रही हूँ जो आपको ज़रूर लेने हैं। उसके बाद जैसे हमने पहले शुरुआत के समय पे चार कटोरी ली थी, वैसे ही आपको अब लेनी है और साथ ही में आप कुछ दक्षिणा ज़रूर रख दें। तो देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ दक्षिणा भी रख दी है और साथ में ये जो हमने शुरू वाले दिन करी थी एक तो चार कटोरी और एक हमने लास्ट वाले दिन ज़रूर करनी है। और चाहें तो आप कटोरी की जगह टिफ़िन ले सकते हैं, ढक्कन वाले, उनमें आप बंद करके सामान तब दे दें, या फिर आप चाहें कटोरी नहीं देना चाहते तो आप इनको किसी पॉलीथीन वगैरह में पैक करके भी दे सकते हैं। और देखिए, अगर हो सके तो आप सकरात वाले दिन ध्रुवा घास भी खिला दें किसी गाय वगैरह को। और ये देखिए, इसके बाद आप थोड़ा सा पल्ले में जल लेके इन सब चीज़ों को मिनस देंगे। तो जब एक साल आपने पूरी कहानी सुन ली होगी, उसके बाद आप ये उद्यापन करेंगे, या फिर सात दिन कहानी सुन के व्रत करके तब आप ये उद्यापन करेंगे। और देखिए, जब आप उद्यापन करेंगे तब सबसे पहले आप सुबह नहा धो लीजिएगा, गंगा जल डाल के पानी में, जैसे हम सकरात पे नहाते हैं। उसके बाद आप कुछ खाने पीने से पहले इसको मिनस दीजिएगा। बेशक आप किसी को जिनको भी अगर देना है, अगर पास में है तो तभी दे दीजिए पहले खाना खाने से, नहीं तो आप मिनस के रख दीजिए, उसके बाद आप खाना वाना खा लें और फिर जिस दिन आपने देना है सकरात वाले दिन आप दे सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से आप बहुत ही सरल तरीके से जो है धरती माता का उद्यापन कर सकते हैं। और आप चाहें तो इस दान को और बढ़ा भी सकते हैं। इसमें आप कंबल, रजाई, गद्दा, खाने का सामान, राशन का सामान और चीजें बढ़ाकर भी दे सकते हैं। नहीं तो देखिए, हरे रंग की साड़ी, चप्पल, लोटा और सुहाग का सामान और ये चार कटोरी का सामान, ये ज़रूरी है और कुछ दक्षिणा। बाकी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और भी आपको सकरात पे किए जाने वाले दान, धर्म और कथा कहानी की वीडियोस भी चैनल पे मिल जाएगी। सभी की प्लेलिस्ट बनाकर मैं डाल दूँगी। देखिए ऊपर आई बटन में भी आ रहा होगा और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। उन्हें भी जाके ज़रूर देखिएगा और आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और अगर अच्छी लगे तो कमेंट में जय सिया राम लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि किसी के काम आ सके। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।